फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर generator करंट नहीं दे रहा तो उसके आर्मेचर को हम किस तरह से चेक करेंगे। हाय फ्रेंड, कैसे आप लोग? मैं आपका दोस्त मेराज और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube Channel. तो फ्रेंड, जैसा कि आप जानते हैं कि generator के अंदर भी दो पार्ट होते हैं, एक होता है इंजन का और एक होता है अल्टरनेटर का। उसी हिसाब से अल्टरनेटर के अंदर भी दो पार्ट होते हैं, एक होता है आर्मेचर का और एक होता है फील्डों का। तो यहाँ पर आज हम बात करने वाले हैं कि उसके आर्मेचर को, अल्टरनेटर के आर्मेचर को हम किस तरह से चेक करेंगे। फ्रेंड्स, कभी-कभी होता क्या है कि देखने में अल्टरनेटर की बाइंडिंग भी बिल्कुल ठीक लगती है, आर्मेचर की बाइंडिंग भी बिल्कुल ठीक लगती है, यानी ना ही फील्डें जली होती हैं और ना ही आर्मेचर जला हुआ होता है, तब भी अल्टरनेटर करंट नहीं देता है। तो इस कंडीशन में हम आर्मेचर के बोल्ट चेक करते हैं कि armechor बोल्ट दे रहा है या नहीं दे रहा है, या कितने बोल्ट दे रहा है। तो फ्रेंड्स, जब generator करंट नहीं देता तो पहले हम उसके डायोड चेक करते हैं, फील्डें चेक करते हैं, उसके बाद सब कुछ अगर ठीक होता है तो हम उसका आर्मेचर चेक करते हैं। तो आर्मेचर हम किस तरह से चेक करेंगे, सबसे पहले इंजन को स्टार्ट करेंगे, उसके बाद उसके वोल्टेज चेक करेंगे कि पूरी सप्लाई दे रहा है कि नहीं दे रहा। अगर सप्लाई नहीं दे रहा है तो generator को हम बंद कर देंगे। उसके बाद generator के ऊपर वाले बॉक्स में जो चार डायोड्स लगे होते हैं उन चारों डायोड्स को हटा देंगे। अगर रेक्टिफायर लगा होगा, थ्री फेस का होगा तो रेक्टिफायर हटा देंगे। डायोड्स प्लेट लगी होगी ऊपर तो उस डायोड प्लेट को हटा देंगे, या एवीआर लगा होगा तो उस एवीआर को भी हटा देंगे। यानी जो करंट वाला सिस्टम होता है ऊपर वाला, उसको हम हटा देंगे। उसके बाद हम मल्टीमीटर लेंगे। मल्टीमीटर भी दो तरह के आते हैं, एक सुई वाला आता है और एक डिजिटल वाला आता है। और मल्टीमीटर को 50 एसी वोल्ट पर सेट कर लेंगे, चाहे सुई वाला हो या डिजिटल वाला हो। उसके बाद generator को स्टार्ट करेंगे और स्टार्ट करने के बाद जहाँ पर चार डायोड्स लगते हैं, दो तार वहाँ पर पतली लगती हैं पतली फील्डों की, और दो तार मोटी लगती हैं, तो मोटी वाली फील्डों में हम वोल्टेज चेक करेंगे। यानी वो जो मोटी वाली दो तारें होती हैं, एक तार आर्मेचर से डायरेक्ट आती है और एक तार डायोड प्लेट से, लोड वाली डायोड प्लेट से घूम करके आती है। तो वहाँ पर हम वोल्टेज चेक करेंगे आर्मेचर के। आप चाहें तो नीचे डायरेक्ट आर्मेचर के वोल्ट चेक कर सकते हैं और ऊपर भी जहाँ पर मोटी वाली तारें होती हैं वहाँ पर भी आर्मेचर के वोल्ट चेक कर सकते हैं। तो वहाँ पर जो वोल्ट आने चाहिए वो बारह वोल्ट आने चाहिए एसी में, यानी सिंगल फेज में बारह वोल्ट होने चाहिए। दस वोल्ट भी चल जाते हैं और कम से कम आठ वोल्ट चल जाते हैं। अगर आठ वोल्ट आपके वहाँ पर आ रहे हैं तो आपका आर्मेचर ठीक है, करंट दे देगा और लोड भी पूरा लेगा। लेकिन आठ वोल्ट से नीचे आ रहे हैं, पाँच वोल्ट या चार वोल्ट, तो आपका आर्मेचर शॉर्ट है, उसकी बाइंडिंग आपको करनी होगी। तो सिंगल फेज में कम से कम आठ से बारह वोल्ट होने चाहिए, तेरह वोल्ट भी हो जाए कोई दिक्कत नहीं है। और थ्री फेज में जब हम चेक करेंगे फेस टू फेस, तो थ्री फेज के generator में चौबीस वोल्ट होने चाहिए, कम से कम बीस वोल्ट होने चाहिए और मैक्सिमम तीस वोल्ट तक पहुंच जाता है। अगर थ्री फेज के generator में फेस टू फेस चेक करने पर दस बारह वोल्ट आते हैं तो समझ लीजिए कि आपका आर्मेचर ख़राब है, उसकी बाइंडिंग करनी होगी। और सिंगल फेज में आठ से बारह वोल्ट के बीच करंट होना चाहिए। लेकिन आप यहाँ पर एक चीज़ का ध्यान रखिए कि जो वोल्ट हम चेक कर रहे हैं बारह वोल्ट या चौबीस वोल्ट, सिंगल फेज में बारह वोल्ट और थ्री फेज में चौबीस वोल्ट, वो जब हम चेक करेंगे तो जो उसके डायोड्स लगे हैं या रेक्टिफायर लगा या उसका एवीआर लगा उसको हम हटा देंगे। अगर नहीं हटाएंगे, एवीआर लगे हुए या डायोड लगे हुए चेक करेंगे और जब हम कंटिन्यूटी पचास पे सेट करके चेक करेंगे तो अगर हमारा अल्टरनेटर ठीक हुआ तो आपका मल्टीमीटर ख़राब हो सकता है।
तो फ्रेंड्स, आप दोबारा से सुन लीजिए कि हम सिंगल फेज़ के आर्मेचर को चेक करेंगे तो उसमें 12 वोल्ट होंगे, कम से कम 8 वोल्ट आएंगे, 8 वोल्ट से नीचे आएगा तो आपकी आर्मेचर की बाइंडिंग ख़राब है। और अगर हम थ्री फेज़ के generator की बाइंडिंग चेक करेंगे, आर्मेचर की बाइंडिंग, तो उसके 24 वोल्ट होने चाहिए। फेज़ टू फेज़ जो हम लगाएंगे लीड को मल्टीमीटर की, तो उसमें 24 वोल्ट होने चाहिए, कम से कम 20 वोल्ट होने चाहिए थ्री फेज़ में। अगर 10-12 वोल्ट है थ्री फेज़ में, 15 वोल्ट है, 15 वोल्ट भी कभी-कभी चल जाता है, लेकिन अगर 10-12 वोल्ट है थ्री फेज़ के अल्टरनेटर में फेज़ टू फेज़ चेक करने में, तो उसकी बाइंडिंग ख़राब है। और अगर 0 0 है, बिल्कुल 1-2 वोल्ट है, तो समझ लीजिए उसकी बाइंडिंग बिल्कुल वीक है और उसके वायर का रेजिस्टेंस बिल्कुल ख़त्म हो चुका है। तो इस तरह के आर्मेचर की हमें बाइंडिंग करनी होती है। तो फ्रेंड, इस तरह से आप चेक कर सकते हैं कि सिंगल फेज अल्टरनेटर के आर्मेचर के अंदर कितने वोल्ट होते हैं, 12 वोल्ट होते हैं। और थ्री फेज अल्टरनेटर के आर्मेचर के अंदर फेज टू फेज 24 वोल्ट करंट होना चाहिए, without diode, without AVR, without rectifier. दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आपको इसी तरह की वीडियो देखने को मिलती रहे। अगर आप मुझसे डायरेक्ट कॉन्टैक्ट करना चाहते हैं तो मेरे सभी सोशल मीडिया अकाउंट्स के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। Telegram पर मुझे डायरेक्ट कॉल कर सकते हैं।